अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Faisal Tarar. आज एक बड़ा दिन है, आज अमेरिका में इलेक्शन है, आज फाइनल मैच है। आज पता चलेगा कि सुपर पावर का नया सदर कौन होता है। बल्कि मुझे तो ये लगता है कि नया सदर नहीं होगा, जो पहले से सदर है वो दोबारा से आ जाएंगे, क्योंकि आज से चंद दिन पहले तक तो लग रहा था कि joe biden जीत रहे हैं, लेकिन अब जब अमेरिका में इलेक्शन शुरू हो चुका है, आज पोलिंग डे है, हालांकि पहले भी वोट कास्ट हो चुके हैं, लेकिन आज पोलिंग डे है। तो पोलिंग डे के मौके पर जो वहाँ वहाँ से खबरें आ रही हैं, जितने ट्रंप एक्टिव हैं, तो लग ये रहा है कि ट्रंप दोबारा से जीत जाएंगे। मुझे तो ये लगता है, जाहिर है आपको पता होगा, मैं तो सपोर्ट भी कर रहा हूँ कि ट्रंप ही जीतें, क्योंकि वो क्योंकि वो हमारे खित्ते के लिए भी अच्छे हैं, तुर्की के लिए भी अच्छे हैं, अफगानिस्तान के लिए भी अच्छे हैं। मसला कश्मीर भी वो ही हल करवा सकते हैं, joe biden कभी भी मसला कश्मीर हल नहीं करवा सकते। लिहाजा आसमान भुट्टा साहब चूँकि बेहद नॉलेज रखते हैं, मालूमात रखते हैं US election के हवाले से, जाहिर है मालूमात रखते हैं, इसलिए मेरे साथ बैठे हुए हैं और हमेशा आपको बताते हैं कि वहाँ पे क्या चल रहा है। तो ये हम आसमान भुट्टा साहब से ही जानेंगे, वो बेहतर बता सकते हैं कि इस वक्त अमेरिका में क्या चल रहा है, कौन जीत रहा है। एक छोटी सी वजाहत ज़रूर मैं आपके सामने करूंगा। बहुत ज़्यादा मैसेजेस आपके आते हैं फेसबुक पर भी और यूट्यूब पर भी कि ये छोटा सा बच्चा आपने साथ बिठाया होता है, ये छोटा सा बच्चा हमें क्या बताएगा। तो भुट्टा साहब से सबसे पहले मैं ये जानूंगा कि क्या कोई मालूमात देने के लिए, कोई बात शेयर करने के लिए, कोई चीज़ जो शायद एक नब्बे साल का बाबा भी ना बता सके और आपको वो पता हो, तो उसके लिए कोई एज का या उम्र का होना ज़रूरी है कि आप छोटे हैं, आप बड़े हो के हो के ही लोगों को बता सकते हैं कि अमेरिका की इलेक्शन के हवाले से क्या खबरें हैं?
देखें, मैं ये आपको इस बारे में ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपको जो इतने मैसेजेस रिसीव होते हैं और इतने कमेंट्स आपको आते हैं फेसबुक पे और यूट्यूब पे, कि वो यकीनन मेरे से बड़े होंगे एज में, जो उनको ये महसूस होता है। तो मैं उनसे बड़े एहतराम से एक ये अर्ज़ करूँगा कि मेरा ये मेरी डोमेन है, मेरा मैं एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट हूँ, मैं इसी उम्र में अपने घर से दूर साल साल रहता हूँ, बाहर पढ़ता हूँ, बाहर एनालिसिस करता हूँ, बाहर मुल्क में मेरा सियासतदानों के साथ एक अच्छा रिश्ता है, और लिहाजा आपको कोई बात शेयर करने के लिए या कोई एनालिसिस नॉलेज करने के लिए, पढ़ने के लिए कोई उम्र का तकाजा नहीं होता। आपको जो आपकी लगन होती है, आपकी मेहनत होती है, आपको वही आगे लेके जाती है। लिहाजा इसके ऊपर मेरी बहुत रिसर्च है और बहुत एनालिसिस है, तो मैं समझता हूँ कि मैं इस काबिल हूँ कि मैं आप लोगों को इस बारे में प्रॉपरली इन्फॉर्म कर सकूँ।
असल में भुट्टा साहब, मसला ये है कि लोगों को लगता है कि अगर कोई बड़ा नाम होगा, कोई बड़ा नाम होगा वो बताएगा तो उसकी बात में वर्थ होगी। बड़ा नाम बेशक आगे बातें करके निकल जाए, लेकिन जाहिर है वो बड़ा नाम है। अब आप अमेरिकी इलेक्शन के हवाले से बताइए कि क्या चल रहा है, कौन जीत रहा है, टर्न आउट कैसा है।
तार साहब, उससे पहले आपने जो कहा बड़ा नाम होगा और वो जो मर्ज़ी बोल देगा, इस बारे में बस एक छोटा सा जुमला कहूँगा कि जो बड़ा नाम था वो भी कभी छोटा नाम था। लिहाजा अब इलेक्शन की तरफ चलते आए तो इलेक्शन के बारे में आपको बताता चलूँ कि जो मेल बैलेट्स हैं उन्होंने बहुत अहम एक रोल प्ले किया है। आज पोलिंग का आखिरी दिन है, आज वोट कास्टिंग का आखिरी दिन है और इसके बाद आज पोलिंग स्टेशन बंद हो जाएंगे, वोटिंग का अमल रुक जाएगा और काउंटिंग का अमल स्टार्ट हो जाएगा। और लेकिन इस बार क्योंकि कोरोना था, सौ सौ मिलियन वोट कास्ट हो चुके हैं मेल इन बैलेट के थ्रू, यानी कि 10 करोड़ लोगों ने अपना जो वोट है वो डायरेक्टली पोलिंग स्टेशन पे जाने से के बजाय पहले ही स्टेट को, जो अपनी उनकी स्टेट होती है, हमारे यहाँ जिस सूबे होते हैं उनके यहाँ स्टेट होती है, उन्होंने उनको लिखा कि हम मेल बैलेट के थ्रू अपना वोट देना चाहते हैं। स्टेट ने उनको बैलेट भेजे, उन्होंने अपने निशान लगा के वापस भेज दिए। उसमें एक मसला ये भी आया कि कई लोग क्योंकि सही तरह से नहीं बैलेट के ऊपर निशान लगा सके और कई बैलेट्स अभी तक वापस नहीं रिसीव हुए, तो लिहाजा वो काउंटिंग में नहीं गिने जाएंगे। अब बात आते हैं आज इलेक्शन के दिन पे। आपने बिल्कुल सही कहा, ट्रंप बहुत एक्टिव हैं आज, और जबकि बाइडन जो है उन्होंने अपनी शुरू जो आज सुबह की वो इस तरह की कि वो अपने ख़ानदान की कब्र पे गए, जो उनका ख़ानदानी कब्रिस्तान है या कब्रिस्तान जहाँ पे उनका ख़ानदान के बेशतर लोग दफन हैं, वहाँ पे गए। उन्होंने वहाँ पे जाके, मैं ये तो नहीं कह सकता दुआ की, लेकिन वहाँ पे हाज़िरी ज़रूर लगाई और उसके बाद वो अब अपनी कैंपेन को थोड़ा बहुत जाके देखेंगे। लेकिन बाइडन बहुत रिलैक्स्ड हैं। आप कह रहे हैं ट्रंप बहुत आज पुरजोश हैं, उसकी वजह यही है कि ट्रंप अभी हार रहे हैं, बाइडन लीड में है। और बाइडन का आपको बताता चलूं कि अभी लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि पेंसिल्वेनिया एक स्टेट है जहां पे बाइडन भी बहुत एक्टिव हैं, ट्रंप भी बहुत एक्टिव हैं। और वो पहले तो ज़्यादातर जो है वो डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि बाइडन की पार्टी का गढ़ होता था, लेकिन लास्ट टाइम ये हुआ कि ट्रंप ने अपसेट कर दिया था। और इस बार जो है कह लें कि ट्रंप को बहुत सख्त उस स्टेट से जीतने की ज़रूरत है, क्योंकि जो अमरीकी एक्सपर्ट हैं, मेरे तो चले मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ आपके सब्सक्राइबर्स या आपके जो देखने वाले हैं उनके मुताबिक, लेकिन जो अमरीकी एक्सपर्ट्स हैं उनका ये ज़रूर कहना है कि अगर ट्रंप ये स्टेट नहीं जीत पाते तो ट्रंप इलेक्शन हार जाएंगे। और अभी तक वो स्टेट जो है वो बाइडन के ही फेवर में जा रही है, लिहाजा एक ये भी अहम डेवलपमेंट है। दूसरी तरफ ट्रंप जो हैं वो अभी भी अपना थोड़ा पुरजोश करेंगे, एक कैंपेनिंग जारी रखेंगे और फिर उसके बाद वो रात को उन्होंने वाइट हाउस में एक छोटा सा 400 लोगों का छोटा सा गेट टुगेदर या पार्टी के लिए रखी हुई है, जिसके लिए लोग इनवाइटेड हैं और ये है कि वो पहले से कोरोना टेस्टेड होंगे।
अच्छा भुट्टा साहब, खबरें जो आ रही हैं, थोड़ी अगर इंडिया के हवाले से बात करें ख़बरें ये आ रही हैं कि जो इंडिया है वो जो बाइडन को, जो इंडियन है वो जो बाइडन को वोट देंगे और जो इंडिया है वो भी जो बाइडन को ही सपोर्ट कर रहा है। हालांकि हमने कल भी डिस्कस किया, जब भी हम वीडियो कर रहे होते हैं तो हम इंडिया को ज़रूर डिस्कस करते हैं। हालांकि ट्रंप जो नमस्ते ट्रंप में भी आए, फिर होडी मोदी भी हुआ, तो इतना कुछ होने के बावजूद फिर इंडिया कैसे ट्रंप को धोखा दे सकता है? वहाँ पे उन्होंने कहा कि हम ट्रंप के साथ खड़े हुए हैं, फिर यहाँ पे भी उन्होंने कहा कि हम ट्रंप के साथ हैं। तो अब मोदी साहब अपना माइंड कैसे तब्दील कर सकते हैं? क्या आपको ये तो नहीं लगता कि जो जो बाइडन ने कहा है कि मैं अगर आया तो मैं इंडिया के साथ खड़ा होऊंगा चीन के खिलाफ, तो चीन का मुकाबला करने के लिए शायद आप वो जो बाइडन की जन, जानिब जा रहे हैं, आपको ये तो नहीं लगता कि इंडिया क्यों धोखा दे रहा है?
देखें, पिछले कुछ अरसे से ट्रंप और मोदी के दरमियान कुछ कशीदगी ज़रूर पाई जा रही है और जब नमस्ते इंडिया के टूर पे ट्रंप गए, इस हवाले से आपको एक और बात बताऊँ तो ट्रंप ने अपने ट्विटर अकाउंट से मोदी को फॉलो किया हुआ था, लेकिन जब वो वापस आए तो उन्होंने उनको अनफॉलो कर दिया हुआ था। तो लिहाजा तब भी मीडिया का बड़ा रुझान इस तरफ गया कि क्या हुआ है, क्या इनके बीच कोई बातचीत हुई है। लेकिन वाइट हाउस ने एक वजाहती स्टेटमेंट दी कि नहीं, ये आमतौर पे हम कहीं जाने से पहले फॉलो करते हैं और अनफॉलो, लेकिन मैं इस बात को ये, पे यकीन नहीं करता। लिहाजा उनके बीच आपने देखा हो प्रेसिडेंशियल डिबेट में भी ट्रंप साहब ने जो है वो मोदी के ख़िलाफ़ और इंडिया के ख़िलाफ़ काफ़ी बयानात दिए, उनकी फ़िज़ा को गंदा कहा और ये भी कहा कि वो झूठ बोलते हैं और अपने स्टार्ट्स को ज़रा मैनिपुलेट करते हैं। तो ये चीज़ें तो चल रही हैं। दूसरी एक एस्पेक्ट ये ज़रूर है कि बाइडन आए, बाइडन की एंटी चाइना एक अप्रोच है, तो बाइडन की भी क्योंकि शी जिनपिंग के साथ नहीं बनती, उन्होंने जब वो वाइस प्रेसिडेंट थे तो उन्होंने एक दफ़ा कहा कि शी जिनपिंग ने आ, कहा कि ये जो साउथ चाइना सी है यहाँ से हम नहीं किसी को अपनी सिक्योरिटी के बगैर गुजरने देंगे, तो उन्होंने फ़ौरन फाइटर जेट्स भेजे ताकि वो अमेरिका की सुप्रीमेसी दिखा सकें। तो लिहाजा उनकी भी एक एंटी चाइना हिस्ट्री तो है और अब अमेरिका का जो भी सदर है वो ज़्यादा इंडिया के ही फेवर में रहेगा। लेकिन इसकी एक और एस्पेक्ट मैं आपको बताता चलूँ कि जो जो बाइडन की वाइस प्रेसिडेंट हैं कैमिला हैरिस, वो इंडियन डेसेंट की हैं। मतलब वो बेशक पैदा तो उनकी पैदाइश जो है वो अमेरिका की है, लेकिन उनकी वालदा जो है वो इंडिया के शहर चेन्नई से तकरीबन आठ घंटे की ड्राइव में एक गांव है, वहाँ से ताल्लुक़ रखती हैं। और वहाँ पे भी आज आ, कह लें कि इलेक्शन से पहले वहाँ पे जो वो उनके अपना एक रिवाज है जिसके जिसके मुताबिक वो वहाँ पे मनते करते हैं और एक जश्न सा मनाते हैं, तो उन्होंने गुड लक कैमला हैरिस को ज़रूर विश किया है।
देखिए, यहाँ पे कोई ट्रंप साहब के हवाले से मेरे साथ बात करने वाला नहीं है। आप जो बाइडन को फेवर दे रहे हैं, यहाँ थोड़ा सा मैं ज़रूर बताऊंगा।
ट्रंप साहब ने जब अनफॉलो किया था मोदी साहब को तो कुछ खबरें जो सामने आई थी वो ये थी कि ट्रंप साहब को लगता है क्योंकि इंडिया में कोई ह्यूमन राइट्स नहीं है, वहाँ से तो अमनेस्टी इंटरनेशनल निकल गई, तो इसलिए उन्होंने कहा भाईजान इनमें कोई वो इस तरह के कवानीन नहीं है, ये लोगों को मारते हैं, तो इसलिए मैं मोदी साहब को मतलब अनफॉलो कर रहा हूँ। सेकंड, आपने खुद ही बता दिया, हमारे देखने वाले बेशक अमेरिका से है, बेशक यहाँ से भी हैं, ज़्यादा पाकिस्तानी हैं। अच्छा, आपने पाकिस्तानियों को खुद ही बता दिया, चीन जो हमारा दोस्त मुल्क है, जिसके साथ मिलकर हम सी पैक कर रहे हैं, चीन जिसके साथ हमारे अच्छे रिलेशंस हैं, जो हमारा अब पार्टनर है अमेरिका के मुकाबले में, इंडिया के मुकाबले में, उसका तो जो बाइडन दुश्मन है, जो बाइडन तो उसे पसंद नहीं करता, तो हम कैसे पाकिस्तानी जो बाइडन को पसंद कर सकते हैं? आप ये बताइए।
देखें, मैं आपने एक बहुत अच्छा पॉइंट रेस किया। हमारा जो कह लें कि हम देखें, हर इंसान ने कहीं ना कहीं चॉइस तो एक पिक करनी होती है। मैंने कभी भी अमेरिका को चाइना के ऊपर नहीं चूज़ किया। देखें, हमारा चाइना के साथ एक करीबी ताल्लुक है, चाइना हमारा नेबर भी है, एक बढ़ती सुपर पावर भी है, और वो हमारे साथ एक पार्टनरशिप में है, इकोनॉमिक पार्टनरशिप, सिक्योरिटी पार्टनरशिप, और हमारा उनके साथ बहुत अच्छा ताल्लुक है। लिहाजा मैं कोई बाइडन को शी जिनपिंग के ऊपर तो नहीं रख रहा। मैं जो है, मैं कंपैरिजन, मैंने देखें, मेरा अब एक फुटबॉल मैच है और फुटबॉल मैच या क्रिकेट मैच है, आपने दो टीमों में से एक तो पिक करनी है, आप अपनी टीम ले जाके तो नहीं उधर खेल सकते ना। तो लिहाजा इलेक्शन के हवाले से ट्रंप की आप बात करें तो ट्रंप का चाइना के ख़िलाफ़ कोई कह लें हथ होला तो नहीं उन्होंने भी रखा हुआ। वो आप देखें, वो कोरोना वायरस को चाइना वायरस कहते हैं, उन्होंने चाइना से लोग आने बंद कर दिए थे, चाइना के ऊपर खुली तनकीद करते हैं, चाइना के साथ वो ट्रेड वॉर में मुलव्विस हैं। तो कहीं वो चाइना के कोई बहुत ज़्यादा कह लें कि वो कोई चाइना के कोई बहुत ज़्यादा के लिए दुआ गो नहीं है। और जहाँ तक देखें, मैं कोई बायस नहीं हूँ, मेरा काम ये है कि मैं मज़ीद कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूँ और ये बताऊँ कि मैं किसे पसंद कर रहा हूँ। तो मैं कोई हकायक छुपाने वालों में से नहीं हूँ। मैंने आपको बताया कि सेनेटर कैमिला हैरिस जो कि जो बाइडन की वाइस प्रेसिडेंट है, उनका इंडिया से ताल्लुक़ है। लेकिन आप ये भी देखें कि जो लंदन के मेयर है उनका पाकिस्तान से ताल्लुक़ था और उन्होंने पाकिस्तान के लिए कितना कुछ जो पाकिस्तान के लिए उन्होंने कर दिया।
चलिए, अमेरिका के हवाले से बात हो रही है। आपने कहा कि अगर ज़ाहिर है दो टीमों का मैच चल रहा हो, एक को आपने चूज़ करना होता है, एक एक को आपने पिक करना होता है। जैसे इंडिया और पाकिस्तान का मैच हो तो हमने पाकिस्तान को ही चूज़ करना है, जो भी मसला हो, सिंधी हूँ, बलोची हूँ, पाकिस्तानी हूँ, ज़ाहिर है सारे पाकिस्तानी हैं, तो हमने अपनी टीम को पिक करना है। आप ऐसे तो नहीं कि मैच चल रहा है और आप ऐसे कि नहीं जी मैं जो बाइडन के साथ हूँ, मैं जो बाइडन के ही साथ हूँ।
मतलब कोई गेम तो नहीं चल रही। आप किसी को चूज करते हैं, आप किसी को पसंद करते हैं। आप देखिए, ना तो हमारे ताल्लुकात हैं ट्रंप के साथ, ना ही joe biden के साथ हैं। चूज़ करेंगे तो किसी खूबी और खामी की वजह से करेंगे। जैसे कि तालिबान कह चुकी हैं कि ट्रंप आना चाहिए, तुर्की कहता है ट्रंप आना चाहिए, हमारी स्टेट जो है डीप स्टेट शायद वो भी चाहती है कि ट्रंप आए, क्योंकि हमारे जो मसले हैं, हमारी जो उनके साथ उनकी टीम के साथ बातचीत चल रही है वो हल हो। आप joe biden को क्यों पसंद कर रहे हैं, कोई वजह तो बताएं।
देखें, सबसे पहले मुझे इससे आपको कुछ मैसेज इस बारे में भी आए कि अमेरिका में क्या टू पार्टी सिस्टम है, तो मैं इस बारे में भी पहले थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि अमेरिका में और पार्टीज़ हैं जिस तरह टी पार्टी और होगी, लेकिन वो इतने बड़े लेवल पे नहीं है कि वो पूरी पचास की पचास स्टेट के ऊपर बेस करके एक प्रेसिडेंशियल इलेक्शन लड़ने। और लिहाजा अब आप बात करें कि ट्रंप और joe biden, इनमें से देखें हमने एक को तो चूज़ करना है एज स्टेटेड बिफोर, और आप कह रहे हैं कि ट्रंप जो हैं वो बहुत अच्छे हैं इस खित्ते के लिए, अफ़गानिस्तान से तालिबान कह रहे हैं कि ट्रंप आएँ और हमारी डीप स्टेट भी शायद चाहती है, लेकिन मुझे आप ये बताएं कि ट्रंप जो है, जो इसराइल की वो सपोर्ट करते हैं, जो जो
छोड़ें आप इस, आप मुझे बताएं कि joe biden में खूबी क्या है, कौन सी चीज़ें हैं जो जिस वजह से आप मुतासिर हैं। मैं तनकीद नहीं कर रहा, आप बड़े, आप कंफ्यूज ना हो, आप बताएं joe biden में ऐसी कौन सी खूबी है।
देखें, joe biden में खूबियाँ बहुत सारी होंगी, लेकिन हमारा ये देखें, मैं आपको ये बताता हूँ कि हमारे लिए दोनों में से कोई अच्छा नहीं है, ठीक है, हमारे लिए दोनों ही बुरे हैं, लेकिन हमारे लिए ज़्यादा बुरा कौन सा है, हमने ये फैसला करना है कि ज़्यादा बुरा कौन सा है और कम बुरा कौन सा है। अगर आप मुझे ये बता दें कि ट्रंप पाकिस्तान के लिए अच्छा क्यों है, तो मैं नहीं समझता ट्रंप पाकिस्तान के लिए अच्छा है। पाकिस्तान के लिए सिर्फ चीन का हाथ ही है और किसी मुल्क का हाथ इस टाइम पाकिस्तान की सपोर्ट में नहीं है, तुर्की का है और चीन का है। लिहाजा अगर आप ये कहें कि हम ट्रंप में से बाइडन, ट्रंप या बाइडन में से किसी एक को चूज़ करें, तो हमने ये देखना है कि पाकिस्तान के लिए कम बुरा कौन सा है। लिहाजा ट्रंप जिसने, जिसका माजी हमारे साथ देखें, माजी में हमने देखा है कि उन्होंने क्या खित्ते में क्या किया है और पाकिस्तान के साथ क्या किया है। इस हवाले से अब मैं, आपने मुझे नहीं गिनवाने दिया क्योंकि आप ट्रंप की सपोर्ट में हैं, आपने मुझे एक दफ़ा नहीं बताने दिया कि ट्रंप ने क्या क्या पाकिस्तान और खित्ते के साथ किया है, तो लिहाजा उसको हम इग्नोर कर देते हैं। पर बाइडन का कोई ऐसा ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, बल्कि इनफैक्ट जब उसामा बिन लादेन वाली रेड हुई, जिसके बारे में बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान को नहीं बताया गया, मैं फिर एक दफ़ा क्लियरली कह दूं कि पाकिस्तान की हदूद में किसी दूसरे मुल्क के जहाज़ आना पाकिस्तान को बताए बगैर पॉसिबल नहीं है, बेशक वो सुपर पावर ही क्यों ना हो। वो उन्होंने ज़रूर बताया था कि हम आ रहे हैं, उन्होंने इन्फॉर्म किया था, पर उन्होंने ये नहीं बताया था कि वो क्यों आ रहे हैं, ये एक अलहदा डिबेट है। लिहाजा जब ये भी हुआ तो जो donald trump के वाइस प्रेसिडेंट हैं माइक पेंस, उन्होंने खुद बताया है कि इस ऑपरेशन के भी joe biden खिलाफ थे। तो लिहाजा joe biden जो हैं वो हमारे पास उनके एक रिप्रेजेंटेटिव भी एक प्रोग्राम में आए, शाहिद खान साहब, और उन्होंने भी बताया कि वो जो कैरी लूगर बिल आया था उसमें भी joe biden का एक अहम रोल था और वो पाकिस्तान के बारे में एक अच्छे जज्बात रखते हैं और वो ताल्लुकात को बेहतर करना चाहते हैं। लिहाजा पाकिस्तान के लिए as compare to Trump Joe Biden एक बेहतर चॉइस है।
देखिए, शाहिद खान साहब ने कहा कि वो अच्छे जज्बात रखते हैं, रखते होंगे। अगर आप साजिद तारड़ को लें या किसी और रिपब्लिकन को लें, वो कहेंगे कि वो पाकिस्तान के हवाले से अच्छे जज्बात रखते हैं। इवन उनके जज्बात अच्छे हैं भी, खित्ते के हवाले से उनके अच्छे जज्बात हैं। ये तो जब भी आते हैं डेमोक्रेटिक तो वो तो आके जंगें छेड़ देते हैं। उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की अफगानिस्तान की जंग ख़त्म हो, इराक की, सीरिया की, तो वो तो हमें जंगों से बचा रहे हैं। बहरहाल आखिर में ज़रूर भुट्टा साहब से पूछूंगा, इन्होंने काउंटिंग की बात की कि शायद लेट हो, तो क्या वहाँ पे बायोमेट्रिक सिस्टम नहीं है?
देखें, बायोमेट्रिक सिस्टम नहीं है, और लेकिन लिहाजा आपको ये बताऊं कि जो वोट काउंटिंग का जो सिस्टम, जो वोट आने की एक्सपेक्टेशंस हैं, तो जो इंतज़ामिया कहना है कि जुमे तक वो टैली कर लेंगे, लिहाजा जुमे की हमारी जो रात होगी तब तक हमें पता चल जाएगा। लेकिन इलेक्शन की रात इसलिए अहम होती है कि जितने वोट अभी तक काउंट हो चुके होते हैं उससे वो एक अंदाज़ा ज़रूर लगा लेते हैं कि कौन जीत रहा है, और अंदाजे से उनको पता चल जाता है, और आज तक उनका अंदाज़ा कोई खासा गलत नहीं हुआ हिस्ट्री में। और ट्रंप जो हैं, जिनकी आप बात कर रहे हैं, उन्होंने अपनी लीगल टीम तैयार कर ली हुई है। जैसा कि उन्होंने बताया कि मैं वो उनका कैंपेन पे अब इतना जोर नहीं रहा, मैं आपको ये भी एक बात था, उन्होंने अपनी लीगल टीम तैयार कर ली हुई है और वो ये इस चक्कर में है कि बस ये इलेक्शन ख़त्म हो, वो कोई नुक्ता ढूंढे और सीधा अदालत का दरवाज़ा खड़काए। तो लिहाजा आपको जो आपने मुझे बताया था कि एक एक्शन मूवी होती है जिसमें हीरो को बड़ी मार पड़ती है और वो अचानक से उठ जाता है, तो मैं आपको दो चार सीडी ज़रूर गिफ्ट करूंगा, क्योंकि जो आप एक्शन देखना चाह रहे थे अमरीकी इलेक्शन में वो आपको नहीं नसीब होगा।
असल में वीडियो लंबी हो रही है। एक आपने खुद ही बता दिया, आपने कहा कि वहाँ पे बायोमेट्रिक सिस्टम नहीं है, फिर रशिया ने उनका इलेक्शन हैक कैसे कर लिया था? वो कहते हैं कि रशिया ने हमारा सिस्टम हैक किया था जिसके तहत पिछली दफ़ा ट्रंप जीत गए थे।
देखें, जो ये एक बहुत एक नया और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और ये इस इलेक्शन के कोई बायोमेट्रिक सिस्टम में नहीं वो हैक करते, वो बेसिकली मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन यानी कि झूठी कैंपेनें चलाते हैं। ट्रंप के बारे में चलाएंगे या ट्रंप के फेवर में चलाएंगे, हिलरी के अगेंस्ट चलाई थी उन्होंने। तो वो क्या करते हैं, क्योंकि आम इंसान को इतना टाइम नहीं होता कि वो कोई खबर सुने और उसकी तस्दीक करे, तो वो झूठी खबरें फैलाना शुरू कर देते हैं माशरे में कैंडिडेट के मुतालिक। जिस तरह ट्रंप के फेवर में उन्होंने ये की कि जो पोप हैं उन्होंने ट्रंप की के हमायत कर दिया, जिससे बहुत सारे क्रिश्चियन जो थे वो ट्रंप को वोट देने पे उमादा हो गए। दूसरी जानिब हिलरी के खिलाफ उन्होंने ये कहा कि वो सेक्स ट्रैफिकिंग के, जो बच्चों की सेक्स ट्रैफिकिंग होती है उसमें इन्वॉल्व हैं, लिहाजा उनके भी वोट इस तरह तोड़े गए थे। तो जो इस बार उन्होंने रशिया के ऊपर दोबारा इल्ज़ाम लगाए हैं, उसका इल्ज़ाम कोई ये नहीं है कि वो हैकिंग जो है उन्होंने इलेक्टोरल सिस्टम के अंदर हैकिंग किया, लेकिन वो फेसबुक, मुख्तलिफ वेबसाइट्स और फेसबुक और ट्विटर के थ्रू इस तरह की कैंपेनिंग करते हैं।
आसमान भुट्टा साहब, बहुत शुक्रिया। आप लोग ज़रूर बताएंगे, आपने सोच और समझ कर बताना है, जज्बात में आकर नहीं बताना कि क्या ट्रंप साहब को जीतना चाहिए या joe biden को जीतना चाहिए और कौन जीत रहा है। अगर आप अमेरिका से हैं या आप US election के हवाले से आप कुछ देख रहे हैं, आप कुछ खबरें पढ़ रहे हैं, तो कमेंट्स बॉक्स में हमें भी ज़रूर बताइएगा कि कौन जीत रहा है, अमेरिका में क्या चल रहा है। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।